जहिन दोस्तों स्वागत आपका विजयपत दिफेंस एजुकेशन में आज हमारी क्लास 6 है HP पुलिस डेली मिक्स जीके की इस वीडियो में डिसकस करेंगे more than 15 most important questions जो कि आपके HP पुलिस exam के लिए most important रहेंगे आपके लिए ये वीडियो mission 2021 रहेगा जो आपके HP पुलिस exam को crack करने में काफी helpful रहेगा वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू हमारा basic foundation का court start हो चुका है जो की cover करवाता है आपके आने वाले सभी state और center government exam को so 100% sure success के लिए आप अपना sure batch start कर सकते हैं विजयपत defense education में so first question है इस वीडियो का लामा डल जील कहां पर स्थित है तो लामा डल जील जो है ये कहां पर स्थित है where is the Lama डल लेक located तो ये हमारी स्थित है district चमबा में इस वीडियो में हम हिमाचल जी के, इंडिया जी के और कुछ general science के most important question discuss करेंगे यहाँ पे आपने confuse नहीं होना है क्योंकि एक और question यहाँ से बनता है कि सिर्फ डल जील कहां पर है अगर डल जील की बात करें अगर मैं हिमाचल की बात करूँ तो डल जील है हमारी district kangra में जो की धरमशाला में पढ़ती है और अगर मैं लामा डल जील की बात करूँ तो यह पढ़ती है district चमबा में और अगर आपको ओल इंडिया से एक अगर question आता है कि डल जील कहां पर है तो तब आपने preference करनी है जमू एंड कश्मीर को next one है यमूना नदी का पुराणिक समंद किस देपता से है तो यमूना नदी का जो है वो relation किस देपता से माना जाता है तो वो माना जाता है सूर्य देपता से और अगर इसके पुराने नाम की बात करें यमूना नदी का पुराना नाम क्या है तो कलिंदी जो है इसका पुराना नाम है और ये हिमाचल की सबसे छोटी नदी है सिरमोर डिस्टिक से जो है ये बहती है नेक्ट वन है भारती राश्ट्री ध्वज का डिजाइन किस ने तियार किया फू डिजाइन दा डिजाइन आफ इंडियन नैशनल फ्लैग तो इंडियन नैशनल फ्लैग जो है हमारा राश्ट्री ध्वज उसका डिजाइन किस ने तियार किया गया था तो ये तियार किया था पिंगली बैंक के याने और अगर मैं राश्ट्री ध्वज की बात करूँ तो वो होता है हमारा तू रेशो बन जो है वो हमारी रास्ट रिधोज की रेशो है नेक्ट वन है बनिहाल दर्रा किस राज्य में स्थित है इन विच स्टेट अबनिहाल पास इस लोकेटेट तो बनिहाल दर्रा जो है यह हमारा स्थित है जम्मू कश्मीर में और रहतांग दर्रे की बात करें तो यह हमारा है हिमाचल प्रदेश में नेक्ट वन है बरतमान में भारती रिजर्ब बैंक के गवर्नर कौन है तो भारती रिजर्ब बैंक अफ इंडिया तो भारती रिजर्ब बैंक जो है यह हमारा मुंबई में और प्रेजेंट के गवर्नर है शक्ति कांत दास जो की है हमारे 25 फिफ्थ नंबर के गवर्नर और अगर मैं फस्ट गवर्नर की बात करूं कि इंडिया रिजर्ब बैंक आफ इंडिया के पहले भारती गवर्नर कौन थे तो उनका नाम था सीडी देशमुक नेक्स वन है मित्र शक्ति नामक सियुक्त सैन ने अभ्यास किन दो देशों के मध्य क किया जाता है जोइन मिल्टरी एक्सराइज कॉल्ड इलाइट पावर इस देन बिट्विन बिच टू कंट्री तो मित्र शक्ति अभ्यास जो है यह किया जाता है भारत और शिर्लंका के बीच में नेक्स वन है स्टेट बैंक ओफ इंडिया का पूराना नाम क्या है वाट इस और स्टेट बैंक ओफ इंडिया का जो पूराना नाम है वो है हमारा इंपीरियल बैंक ओफ इंडिया है मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है बोडिस प्रड्यूस इंसुलिन तो मानव शरीर का ऐसा कौन सा अंग है जहां से इंसुलिन रिलीज होता है तो कि हम Jink बोलते हैं और Jink का सिंबल होता है Jn Next one है प्रितवी की जुड़वेहन किस ग्रह को कहा जाता है Which planet is called the twin sister of Earth प्रितवी की जुड़वेहन जो है ये कहा जाता है शुकर ग्रह को और दूसरे नंबर पे हमारा ये ग्रह आता है प्रित्वी की तरह ही यह हमारा Almost Gray है और जो अगर मैं बात करूँ कि Numbering के हिसाब से शुकर जो है वो हमारे दूसरे नंबर पे आता है और प्रित्वी जो है वो हमारे तीसरे नंबर पे आती है Next one है बैजनात का प्राचीन नाम क्या था? तो बैजनात का जो पुराना नाम था वो था हमारा कीर ग्राम Most Important Question है आपको बताना है कि तरिगत किस का नाम था? तरिगत जो है वो प्राचीन नाम है और वो किसका नेम था? Next one है हिमाचल प्रदेश के कि स्थान पर एशिया का सबसे बड़ा मतस्य प्रजनन केंदर स्थित है तो हिमाचल परदेश का जो सबसे बड़ा या फिर एशिया की ही बात करें सबसे बड़ा फिश ब्रीडिंग सेंटर जो है ये हमारा स्थित है दियोली में और दियोली परता है हमारा डिस्टिक बिलासपूर में बिलासपूर से आपने एक और चीज याद रखनी है बिलासपूर में कोठी पुरा नामकसान है बहाँ पे एमस की सापना की जा रही है आपको ध्यान रखना है कि अभी तक हिमाचल में कोई भी हमारा एमस नहीं है 2022 तक ये बन के त्यार हो जाएगा और पूरे हिमाचल में जो है वो काफी अच्छी स्वास्तिकी सर्विस मिलेंगी एम्स के थुरू तो एम्स जो है ये हमारा बन रहा है कोठी पूरा जो की पड़ता है हिमाचल के किस जले में नमक की खाने है तो नमक की खाने ये है हमारी डिस्टिक मंडी में और यहीं से जो है वो पूरे भारत बर्ष में नमक की सप्लाई की जाती है हिमाचल परदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक जील कौन सी है विच इस दा लार्जस्ट नैचुरल लेक ओफ हिमाचल परदेश तो सबसे बड़ी प्राकृतिक जील है हमारी रेणु का जील और यह हमारी है डिस्टिक सिर्मोर में और इसको जो है वो सोई हुई इस्तरी के समान जो है वो बोला जाता है नेक्ट वन है लास्ट कोशन वीडियो का हिमाचल परदेश में सुकेत सत्यागरह कब हुआ था जल परदेश में अठारा फरबरी 1948 को important question है और आपको mind में ये question सेट करने है ताकि आपका HP पुलिस का जो exam है वो crack हो सके easily तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like करें शेर करें और विजयपत डिफेंस YouTube चैनल को subscribe करें जय हिंद जय भारत